नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि सोर्स डी थ्री कैप्सूल का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, सोर्स डी थ्री कैप्सूल को कैसे लेना चाहिए और सोर्स डी थ्री कैप्सूल की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि सोर्स डी थ्री कैप्सूल को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। सोर्स डी थ्री एक ब्रांड नेम है। सोर्स डी थ्री कैप्सूल के अंदर salt composition cholecalciferol sixty thousand international unit होता है। विटामिन डी थ्री को कॉलेकैल्सिफेरॉल के नाम से भी जाना जाता है। सोर्स डी थ्री कैप्सूल का उपयोग शरीर में विटामिन डी की कमी को दूर करने के लिए किया जाता है। विटामिन डी शरीर में कैल्शियम के अवशोषण में मदद करता है। शरीर में विटामिन डी की कमी होने पर भी कैल्शियम की कमी हो सकती है, क्योंकि विटामिन डी शरीर में कैल्शियम के अवशोषण में मदद करता है और शरीर में विटामिन डी की कमी होने पर शरीर भोजन से कैल्शियम का अवशोषण अच्छी तरह से नहीं कर पाता है, जिसकी वजह से शरीर में कैल्शियम की कमी हो सकती है। हमारे शरीर में दांतों और हड्डियों को मजबूत बनाए रखने के लिए कैल्शियम के साथ साथ विटामिन डी भी बहुत ही जरूरी होता है। हमारे शरीर का निन्यानवे परसेंट कैल्शियम हमारे शरीर की हड्डियों और दांतों में स्टोर होता है और बचा हुआ एक परसेंट हमारे ब्लड में होता है। जब हमारे ब्लड में कैल्शियम की कमी हो जाती है तब हमारा शरीर हड्डियों और दांतों से कैल्शियम लेने लग जाता है, जिसकी वजह से धीरे-धीरे हड्डियां और दांत कमजोर होने लग जाते हैं। हड्डियां कमजोर होने की वजह से हड्डियों में हल्की सी चोट या गिरने की वजह से भी फ्रैक्चर हो सकता है। कैल्शियम और विटामिन डी की कमी की वजह से दांतों की जड़ें कमजोर हो जाती है और दांत भंगुर होकर टूटने लगते हैं। और छोटे बच्चों में कैल्शियम की कमी होने पर उनके दांतों को निकलने में देरी हो सकती है या लंबा समय लग सकता है। बच्चों में कैल्शियम की कमी लंबे समय तक रहने पर उनकी हाइट भी कम रह सकती है और शरीर में कैल्शियम और विटामिन डी की कमी होने पर शरीर की हड्डियों और जोड़ों में दर्द रहने की समस्या भी हो सकती है। इसके अलावा ऑस्टियोमैलेशिया होने पर, ऑस्टियोपोरोसिस होने पर या बच्चों में रिकेट्स होने पर भी doctor source D three capsule को लेने की सलाह दे सकता है। रिकेट्स होने पर बच्चों की हड्डियां कमजोर होकर टेढ़ी मेढ़ी हो जाती है और ऑस्टियोमैलेशिया होने पर हड्डियां कमजोर हो जाती है और शरीर के जोड़ों, हड्डियों व मांसपेशियों में दर्द रहने की समस्या हो जाती है। किडनी की बीमारी से पीड़ित व्यक्तियों में कैल्शियम और विटामिन डी की कमी को होने से रोकने के लिए भी doctor source D three capsule को लेने की सलाह दे सकते हैं। मां का दूध पीने वाले छोटे बच्चों में विटामिन डी की कमी हो सकती है, क्योंकि मां के दूध में विटामिन डी की मात्रा बहुत कम होती है, इसलिए मां का दूध पीने वाले बच्चों में विटामिन डी की कमी को पूरा करने के लिए डॉक्टर विटामिन डी और कैल्शियम की ड्रॉप्स दे सकता है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो सही डोज में सोर्स डी थ्री कैप्सूल को लेने पर ज्यादातर व्यक्तियों में सोर्स डी थ्री कैप्सूल की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन यदि किसी व्यक्ति को सोर्स डी थ्री कैप्सूल को लेने के बाद कोई भी असामान्य लक्षण होता है तो आपको तुरंत ही डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। ज्यादा डोज में सोर्स डी थ्री कैप्सूल को लेने की वजह से शरीर में विटामिन डी और कैल्शियम का स्तर अधिक हो सकता है। शरीर में विटामिन डी और कैल्शियम का स्तर ज्यादा होना भी नुकसानदायक होता है। अब हम डिस्कस करेंगे कि सोर्स डी थ्री कैप्सूल को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। सोर्स डी थ्री कैप्सूल को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है, लेकिन सोर्स डी थ्री कैप्सूल को खाना खाने के बाद लेना ज्यादा अच्छा होता है। सोर्स डी थ्री कैप्सूल को शाम के समय दूध के साथ लेना ज्यादा अच्छा होता है। आमतौर पर बारह साल से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को doctor source D three capsule को सप्ताह में केवल एक बार ही लेने की सलाह देते हैं और आठ सप्ताह तक लगातार लेने की सलाह दे सकते हैं और आठ सप्ताह बाद doctor source D three capsule को महीने में केवल एक बार ही लेने की सलाह देते हैं और छह महीने तक लगातार लेने की सलाह दे सकते हैं। सोर्स डी थ्री कैप्सूल की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको सोर्स डी थ्री कैप्सूल को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। अब हम डिस्कस करेंगे कि सोर्स डी थ्री कैप्सूल को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। सोर्स डी थ्री कैप्सूल को लेने के बाद यदि आप लेबोरेटरी में कोलेस्ट्रॉल की जांच करवाते हैं तो कोलेस्ट्रॉल टेस्ट के परिणाम प्रभावित हो सकते हैं। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए ज्यादा हाई डोज में विटामिन डी को लेना रिकमेंडेड नहीं है, इसलिए जरूरत पड़ने पर डॉक्टर प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को कम डोज में विटामिन डी के सप्लीमेंट्स लेने की सलाह दे सकता है। इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए सोर्स डी थ्री कैप्सूल को लेना रिकमेंडेड नहीं है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका सोर्स डी थ्री कैप्सूल से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।